हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? आप लोगों के लिए एक नया अपडेट है जो हम आज इस वीडियो में शेयर करने वाले हैं और ये अपडेट है जो NTA के तरफ से आ चुका है। इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट है जो दिया गया आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तो एक बार सभी स्टूडेंट्स चैनल को सब्सक्राइब कर दे स्टडी विद ईशा को और बॉल आइकॉन दाबा दे। हाँ, अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है, अब एक बार वीडियो को लाइक भी कर दे। अब आते हैं अपने अपडेट को तरफ। तो NTA के द्वारा एक बहुत बड़ी खुशखबरी है जो दी गई है आपके लिए दी गई है, हम आपके साथ शेयर करेंगे, उस पे हम बात करते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जो दी है ऑफिशियल नोटिफिकेशन में, जिसमें बोला गया है, क्या बोला गया है हम बताए हैं। तो ये बोला गया है कि सब्जेक्ट चेक कर सकते हैं एमटीएलबी जो भी स्टूडेंट्स करेक्शन करना चाहते हैं अपने ऑनलाइन फॉर्म में, वो क्या क्या अपडेट करवा सकते हैं, ये भी आपके मन एम डाउट होगा, क्योंकि NTA ने नौ द दस अप्रैल के लिए जो एप्लीकेशन विंडो है वो ओपन किया है, उसमें भी कुछ न्यू स्टूडेंट्स ने न्यू फॉर्म भरे हैं और कुछ स्टूडेंट है जो नाइन मार्च से ग्यारह मार्च तक एप्लीकेशन फॉर्म भरा था, जैसे उनके आधार में कोई दिक्कत हो, उन्होंने अपने मम्मी पापा भाई बहन जैसे किसी के भी आधार से फॉर्म फी कर दिया था। ऐसे में एक बार फिर आप कुछ करेक्शन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, क्योंकि NTA ने साफ बोला था आपको अपने आधार से फॉर्म फिलअप करना है, क्योंकि एग्जाम सेंटर पर आपका वेरिफिकेशन के लिए आपका आधार मांग सकते हैं। अगर आपका वहां आधार गलत निकलता है तो आप पेपर नहीं दे पाएंगे। इसलिए NTA ने साफ बोला है कि आप कुछ भी करेक्शन करा सकते हैं, सिर्फ आप अपना मोबाइल नंबर और अपना मेल और अपना नेम चेंज नहीं कर सकते और सब कुछ चेंज कर सकते हैं। सिर्फ आप अपना मोबाइल नंबर और अपना मेल और अपना नेम चेंज नहीं कर सकते और सब कुछ चेंज कर सकते हैं। और ये चेंज करने के लिए जो आपके पास टाइम है वो है ग्यारह अप्रैल से पंद्रह अप्रैल तक ग्यारह नौ फिफ्टी पी एम तक। तो कैसा लगा आपको वीडियो? हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसे ही न्यू अपडेट के लिए और एस बी के पहले वीडियो पाने के लिए। जो आपके पास टाइम है वो है ग्यारह अप्रैल से पंद्रह अप्रैल तक ग्यारह फोर फिफ्टी पी एम तक। तो कैसा लगा आपको वीडियो? हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसे ही न्यू अपडेट के लिए और एस बी के पहले वीडियो पाने के लिए।